नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। इन दिनों में जो टर्टल्स और टॉर्टोइज में जो सबसे बड़ी समस्या आ रही है कि कछुए जो है अचानक से खाना पीना छोड़ देते हैं। हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि यदि वो खाना नहीं खाते हैं, हम उनको लिक्विड फॉर्म में डाइट में क्या दे सकते हैं? क्योंकि वो यदि खाना नहीं खाएंगे तो उनका जो वेट है डे बाय डे जो है कम होता चला जाएगा और वेट रिड्यूस होने के साथ साथ उनकी बॉडी के अंदर डिहाइड्रेशन के जो है सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए जब भी आपका कछुआ, चाहे टर्टल हो चाहे टॉर्टोइज हो, जब भी कभी खाना यदि छोड़ देता है तो हमें उसको लिक्विड फॉर्म में डाइट देना स्टार्ट कर देना चाहिए। वो कौन-कौन सी डाइटें हैं जो कि हम अपने कछुओं को एज ए लिक्विड डाइट के तौर पे दे सकते हैं। देखिए, कछुओं को ज़िंदा रहने के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी होती है। एक तो सनलाइट, जो कि इनके ऑर्गन्स को वर्क करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। एक विटामिन ए, विटामिन ए इनकी सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। यानी आपका कछुआ जब भी कभी बीमार होता है और आपने उसको उसकी डाइट में विटामिन ए नहीं दिया है तो विटामिन ए के जो सिम्टम्स हैं आपको उसमें दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। खाना पीना छोड़ देगा, उसकी आइज़ में स्वेलिंग आ जाएगी या आइज़ पे जो है स्क्रैच करना शुरू कर देगा, अपने जो आगे वाले पंजे हैं उससे जो अपनी आंखों को रगड़ना शुरू कर देगा यदि आप उसकी विटामिन ए डाइट में नहीं दे रहे हैं। तो vitamin A in healthy conditions में आप कह सकते हो कि विटामिन और कैल्शियम उसको डेली रोजाना हमने देना ही देना है। लिक्विड फॉर्म में मार्केट के अंदर इजीली प्रिपरेशंस अवेलेबल हैं। आप दो दो ड्रॉप, तीन तीन ड्रॉप आप अपने टर्टल या टॉर्टोइज को डेली डायरेक्ट आप उसके मुंह के अंदर आप दे सकते हैं। एक जो लोगों का प्रश्न रहता है कि हमारा जो है टर्टल है जी मुंह नहीं खोलता है, हम उसको दवाई कैसे पिलाएंगे? देखिए, टर्टल हो चाहे टॉर्टोइज हो, उसको दवाई देना बड़ा आसान होता है। आपने उसको हाथ में लेकर के ऐसे उल्टा कर देना है। उल्टा करने के बाद आप जब देखेंगे कि उसका सिर आसमान की तरफ हो जाता है। टर्टल के ये टॉर्टोइज के मुंह के अंदर इतना गैप होता है, उसके अपर जा और लोअर जा में इतना गैप होता है कि आप कोई भी मेडिसिन उसके बंद मुंह के अंदर भी यदि उसके होठों के ऊपर आप लगा देते हो तो मेडिसिन धीरे धीरे जो है उसके अंदर चली जाती है। इसलिए मेडिसिन देने का यही एक तरीका है। जब भी आपने टर्टल या टॉर्टोइज को मेडिसिन देनी है तो इसको जो है कैल्शियम की और विटामिन ए की सिरप की रोज़ की दो दो ड्रॉप आप दीजिए ताकि आपका टर्टल इन जनरल में हेल्दी बना रहे। अब बात करते हैं कि लिक्विड डाइट में क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हम इसको मेंटेनेंस तौर पर दे सकते हैं ताकि वो हेल्दी बना रहे, क्योंकि ये कुछ टाइम के लिए फेज़ होता है कि kachua khana छोड़ता है। यदि हम उसको इस लिक्विड डाइट में हम उसको एज ए मेंटेनेंस डाइट में देना शुरू करेंगे तो आपका कछुआ फिर से धीरे धीरे अपने नॉर्मल रूटीन पे आ जाएगा। सबसे पहले तो गाजर, मिक्सी के अंदर दो गाजर आप लेकर के उसमें दो गिलास आप पानी डाल दीजिए। पानी थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए, मिक्सी को घुमा लीजिए।
जब अच्छे से आपका गाजर का जो कलर है, पूरा रेड कलर है, आपके पानी के अंदर आ जाए, उसको जो है छान करके छलनी से एक बाउल में रख करके अपने टर्टल या टॉर्टोइस को जो है उसमें डिप कर दीजिए। कभी भी पूरे शरीर को डिप नहीं करना है, केवल डिपिंग के लिए क्या है, जो नीचे का प्लेस्ट्रॉम का हिस्सा है, ऊपर वाले हिस्से को कार्पेस बोलते हैं, नीचे प्लेस्ट्रॉम बोलते हैं, यानी प्लेस्ट्रॉम का जो नीचे का हिस्सा बॉडी का राउंड वाला, उसमें चारों पैर, टेल और नाक के लेवल तक ही केवल उसको डिप करना होता है। उसकी आईज ज़रूर उसमें डिप होनी चाहिए। उसमें क्या है, कछुआ उस पानी को पीता भी है और थोड़ा सा गर्म होता है तो उसकी आंखों को उससे काफ़ी रिलैक्स मिलता है। ये एक ऐसी लिक्विड डाइट है जो कि टर्टल या टॉर्टोइस के लिए सबसे हेल्दी होती है और ये दोनों के लिए लागू होती है। इसलिए जब भी kachua khana ना खाए तो पहली जो लिक्विड डाइट है आप उसको गाजर का जूस आप दे सकते हो। दूसरी जो डाइट होती है, कई बार जैसे अब गर्मी आ गई है, गर्मी के अंदर क्या प्रॉब्लम होगी कि हमारे पास गाजर नहीं अवेलेबल होगी, तो ऐसे में हमारे पास कुछ दूसरे ऑप्शंस भी है जिसमें विटामिन्स और कैल्शियम सबसे ज़्यादा होते हैं। आप पालक ले सकते हो। पालक को कट करके मिक्सी में डाल करके दो तीन गिलास पानी डाल करके पालक को अच्छे से घुमा लीजिए। आप फिर उसको कपड़े से या छलनी से छान करके जो पालक का आपका पानी के साथ जो फ्लेवर आएगा उसमें आप अपने टर्टल्स को पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए बैठाइए। पंद्रह मिनट केवल सफिशिएंट होता है, पंद्रह मिनट से ज़्यादा कभी भी टर्टल टॉर्टल को ना बैठाए। और पंद्रह मिनट के बाद उसको बाहर निकाल करके कोशिश कीजिए आपके पास यूवी लाइट का एक्सपोजर उसको ज़रूर देना चाहिए। यूवी रेज जो होती है सनलाइट वाला काम करती है, उसकी बॉडी के अंदर रेज जाती हैं और उसके जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं, किडनी, लीवर, हार्ट, इनको फंक्शंस करने में उसकी काफ़ी मदद करती हैं और आपके टर्टल्स की भूख को बरकरार रखती हैं। उसकी शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस का जो एब्जॉर्प्शन होता है यूवीए और यूवी लाइट की कॉम्बिनेशंस की प्रेजेंस में ही होता है। तो दूसरी जो डाइट है लिक्विड में हम दे सकते हैं टर्टल टॉर्टोइस को, वो है पालक का जूस। तीसरी जो डाइट है जो जिसमें विटामिन ए सबसे अधिक देखा गया है वो होता है पपैया यानी पपीता। आप पपीते को लेकर के छील करके मिक्सी में डाल करके दो तीन गिलास उसमें पानी डाल करके मिक्सी को अच्छे से घुमाइए। जब आपका पपीते का पेस्ट बन जाए या उसका लिक्विड फॉर्म में आ जाए, आप उसको छान लीजिए कपड़े से या छलनी से, और उसमें अपने टर्टल या टॉर्टोइस को पंद्रह मिनट के लिए आप डिप कर दीजिए। अब पंद्रह के बाद उसको निकाल लीजिए। ये तीन डाइट ऐसी हैं, साल का कोई भी सीज़न हो, सर्दी गर्मी बरसात, जब भी आपका kachua खाना पीना छोड़ता है, आप इसको बिना पूछे आप इसको अपने टर्टल या टॉर्टोइस को हेल्दी रखने के लिए दे सकते हैं। इन जनरल में भी यदि आपका कछुआ अच्छे से खा रहा है, तो आप ये मान के चलो उसको और ज़्यादा हेल्दी रखने के लिए हफ्ते में एक बार आप ये डिपिंग वाला जो तरीका है आप ये ज़रूर फॉलो कीजिए। तीनों में से किसी में एक में डिप कीजिए, इससे उसकी स्किन ग्लो करती हुई नज़र आएगी। क्योंकि आप देखते हैं इनमें अक्सर जो है स्किन ऊपर क्या है, स्किन के कलर्स फेड हो जाते हैं, स्किन में आप ये देखते हो फंगल इन्फेक्शन की पॉसिबिलिटी बहुत अधिक होती है, रैशेज हो जाते हैं। यदि आप ये लिक्विड डाइट अपने टर्टल या टॉर्टोइज को अब उसको रेगुलर डिप करते रहेंगे तो उसकी स्किन भी हेल्थी रहेगी, बिल्कुल चमचमाती हुई आपको नज़र आएगी। किसी भी कलर का जो कह सकते हो उसके कलर हैं आपको फेड नज़र नहीं होंगे यदि आप हेल्दी होने के बाद भी हफ्ते में एक बार अपने कबूतर को इसमें डिप करते हो। बीमार होने के बाद तो आपने जब तक वो रेगुलर बिल्कुल खाना नहीं शुरू करता, चाहे उसको एक महीना लगे चाहे दो महीना, आपने ये लिक्विड डाइट बिल्कुल भी बंद नहीं करनी है। कैल्शियम और विटामिन की ड्रॉप आपने उसको डेली उसके मुंह के अंदर अपने दो दो तीन तीन ड्रॉप उसको देनी है, यूवी लाइट का एक्सपोजर देना है। तो कछुओं को जिंदा रखने के लिए या उनकी लिक्विड डाइट में आपको इस तरीके से फॉलो कर सकते हैं। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कैसे टर्टल या टॉर्टोइज आपका खाना नहीं खाता है, हम उसको लिक्विड डाइट में क्या दे सकते हैं, दवाई देने का तरीका क्या है और कैसे हम अपने कछुए को हेल्दी, उसकी स्किन को हेल्दी रख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।